जय हिंद दोस्तों, welcome back to the channel the Rail Yatri. दोस्तों, आज के इस वीडियो में उन यात्रियों के लिए गुड न्यूज़ होगी जो लोग अभी तक दिवाली और छठ पूजा के लिए अपने टिकट कंफर्म नहीं कर पाए हैं या फिर बुक नहीं कर पाए हैं। भारतीय रेल कुछ और नई ट्रेनों को लेकर आ रहा है। अगर आप इन ट्रेनों में यात्रा करना चाहते हैं तो इन ट्रेनों की टिकट बुकिंग शुरू हो गई है। ये कौन कौन सी ट्रेन है, कहां कहां से या किस रूट से होकर ये जाएंगी, इस प्रकार की सारी जानकारी आज आप इसी वीडियो में देखोगे। इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। पूरा वीडियो देखने के बाद वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। दोस्तों, जैसा कि आप लोग इन ऑफिशियल अपडेट्स में देख सकते हैं, यहाँ पर भारतीय रेल जिन जिन फेस्टिवल स्पेशल ट्रेनों को लेकर आ रहा है उनके बारे में जानकारी है। इसको मैं अपने Instagram पर भी पोस्ट कर दूंगा। अगर आप लोगों को Time Table देखना है तो आप मेरे Instagram की आईडी पर जाकर स्टोरी सेक्शन में देख सकते हैं। ये दोनों अपडेट्स वहां पर आपको देखने को मिलेंगे। जो नई ट्रेन आ रही हैं उनके नाम और नंबर कुछ इस प्रकार होंगे। Train number 09184 Banaras Mumbai central festival special, ये ट्रेन 29 अक्टूबर से लेकर 19 नवंबर तक चलेगी। बनारस से ये ट्रेन हर शुक्रवार को शाम को 7:30 पर चलाई जाएगी और इस Train Ka Route होगा, ये ट्रेन बनारस से चलने के बाद प्रतापगढ़ होते हुए Amethi, Raebareli junction, Lucknow, Kanpur central, Mathura junction होते हुए कोटा के रास्ते से ये ट्रेन वडोदरा, सूरत होते हुए Mumbai सेंट्रल पहुंचेगी। Train number 09183 Mumbai central Banaras festival special, ये ट्रेन 27 अक्टूबर से शुरू हो जाएगी और 17 नवंबर तक चलेगी। ये ट्रेन Mumbai सेंट्रल से हर बुधवार को रात में 11 बजे चलाई जाएगी। इस Train Ka Route होगा Borivali, Surat, Vadodara, Ratlam, Nagda, Kota, Sawai Madhopur, Achhnera junction, Mathura junction, Kasganj, Farrukhabad, Kanpur central, Lucknow, Raebareli junction, Amethi, Pratapgarh के रास्ते होते हुए ये ट्रेन बनारस पहुंचेगी। Train number 09818 Danapur Kota Diwali special, ये ट्रेन 3 नवंबर से शुरू होगी और 12 नवंबर तक चलेगी। ये ट्रेन दानापुर से हफ्ते में 3 दिन हर बुधवार, शुक्रवार और शनिवार को शाम को 5:40 पर चलाई जाएगी। इस Train Ka Route होगा Ara, Buxar, Pandit Deendayal Upadhyay junction, Varanasi, Pratapgarh, Raebareli, Lucknow, Kanpur central, Etawah, Gwalior, Shivpuri होते हुए ये ट्रेन कोटा तक जाएगी। Train number 09817 Kota Danapur Diwali special, ये ट्रेन 2 नवंबर को चलाई जाएगी और 11 नवंबर तक चलेगी। ये ट्रेन हफ्ते में 3 दिन हर मंगलवार, गुरुवार और शुक्रवार को चलेगी। कोटा जंक्शन से दिन में 1:40 पर इस ट्रेन को चलाया जाएगा।
इस Train Ka Route होगा Kota junction, Shivpuri, Gwalior, Etawah, Kanpur central, Lucknow, Raebareli, Pratapgarh, Varanasi, Pandit Deendayal Upadhyay junction, Buxar, Ara होते हुए ये ट्रेन दानापुर तक चलाई जाएगी। दोस्तों, अगर आप इन ट्रेनों में यात्रा करना चाहते हैं तो इन ट्रेनों की टिकट बुकिंग शुरू होने वाली है और कुछ ट्रेनों की टिकट बुकिंग शुरू हो गई है। आप अपने टिकट अभी से ही बुक कर सकते हैं। फिलहाल आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर कोई सवाल हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। मिलता हूं आप लोगों से किसी और नई वीडियो में किसी और नई जानकारी के साथ। Thank you so much for watching the Rail Yatri channel and keep supporting.